बिग बॉस OTT 3 का ग्रैंड फिनाले 2 अगस्त को है और इसलिए अब घर से सदस्यों को एक के बाद एक एलिमिनेट किया जा रहा है। हाल ही में शिवानी कुमारी को एविक्ट कर दिया गया था और अब खबर है कि शो में डबल एलिमिनेशन हुआ है। दूसरे कंटेस्टेंट जो बिग बॉस OTT 3 से बेघर हुए हैं, वह है विशाल पांडे। अब खबर आ रही है कि 26-27 जुलाई को बिग बॉस OTT 3 के घर में ट्रिपल एविक्शन हो सकता है। अब दो सदस्य तो बाहर हो चुके हैं, देखने वाली बात होगी कि तीसरा सदस्य कौन बेघर होगा। द खबरी ने जानकारी दी है कि शिवानी कुमारी के बाद विशाल पांडे भी एविक्ट हो चुके हैं। अब घर में सिर्फ नौ सदस्य बचे थे, जिनमें रणवीर शौरी, अरमान मलिक, कृतिका मलिक, लव कटारिया, सना मकबूल, साई केतन राव और नेजी का भी नाम शामिल था। अब डबल एलिमिनेशन के बाद सिर्फ सात कंटेस्टेंट बचे हैं। बिग बॉस OTT 3 का विनर कौन होगा, इसका खुलासा तो ग्रैंड फिनाले पर होगा, पर सोशल मीडिया पर यूजर्स का अनुमान है कि रणवीर शौरी शो जीत सकते हैं। आखिरी वीकेंड के बारे में भी जब होस्ट अनिल कपूर ने घर वालों से इस सीजन के संभावित विनर के बारे में पूछा तो ज्यादातर ने रणवीर शौरी का ही नाम लिया था। हालांकि शो के लेटेस्ट एपिसोड में रणवीर शौरी अरमान मलिक से कहते हुए नजर आ रहे हैं कि उन्हें ट्रॉफी से ज्यादा 25 लाख रुपए की जरूरत है। अब देखना ये होगा कि विनर कौन बनता है और किसे 25 लाख रुपए का ब्रीफकेस मिलता है। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।